महराष्ट्र राज्य के नांदे दग्राम के निकट राइपुर इलाके में आज भी खून की प्यासी डाइनो का बसे रहा है। स्थानी ये लोगो का मानना है कि यहां रात में गुजरने वाले लोगों को डाइन पहले तो अपने वश में करती लेती है और बाद में उस इंसान का खून पी कर स्वे को अमर करती है। वहां माना जाता है कि यह इलाका डाइनो का है। यहाँ पर इंसान का कदम रखना खत्रे से खाली नहीं है। और अगर आप वहाँ पर गए तो किसी तरह की गलती आपके लिए काफी नुकसान दयाग साबित हो सकती है। अगर आपको यह यकीन ना हो रहा हो, तो आप यहाँ किसी भी पेडों में कील गाड कर खुद ही देख लीजिए। लेकिन आप लोगों का मौत से सामना जरूर हो जाएगा। आप लोगों को भले ही यह अंधविश्वास या उन्श्रद्धा लग रहा हो तो इस भूतिया गाम का यही दस्तूर है। इस भूतिया गाम को लेकिन डायन ने गाम की कुछ लड़कियों की आत्मा को अपने वश में करके उनको अपने साथ लगाई। आज वही लड़कियां इन डायनों के साथ मिलकर खुद को अमर रखने की कोशिश करती है। यह गाम की वही जगह है जहां वास्तविक्ता में यहां के पुरुशों को रात में निकलने पर प्रतिबंध है, कब किस कौन सी जगह पर डायन उन्हें अपने वश में कर ले कोई नहीं जानता है, अभी तक यहाँ पर कुल 42 ऐसे मामले आ चुके हैं, जिन में से पुरुष लापता हो गए, लेकिन उनका अभी तक कोई अता पता नहीं चला है, यही माना जाता है कि डायन उन पुरुषों को मार दिया होगा, रायपुर में पेडों को काटने पर भी प्रतिबंध लगाई गई है, यहाँ पेडों के उपर डायनों के रहने की बात बताई जाती है, एक बार एक पेड काटने पर गाव के एक मनुष्य की मौत हो गई थी, 16 लोगों की मौत की गवाह इस भूतिया कोठरी को यहाँ के प्रशासन ने भी सील कर दिया है, डायनों को अपने वश में करने के लिए यहाँ पर कई तांत्रिकों ने अपनी पूरी शक्ति लगा दी, लेकिन इस बीच 5, 6 तांत्रिकों को भी मौत हो गई, जिसके बाद ता अब लोग अपने घरों को अच्छे से बंद करके घरों में रहते हैं, गाव के कुछ लोगों ने यह अनुभव किया है कि अकसर रास्ते में चलते वक्त उन्हें अजीब औ ग्रीब आवाजें सुनाई देती हैं, लेकिन पीछे मुडने पर कोई नहीं होता, गाव के रंज राइपुर के लोगों का मानना है, कि यहां कई साल पहले एक खूबसूरत महिला के साथ गाव के कुछ लोगों ने बलातकार किया था, उसे बंदी बनाकर रख लिया और बाद में उस महिला की बेरहमी से हत्या कर दी, इसके बाद वही डाइन बनकर यहां अपना बदला झाल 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 झाल